हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। सो गाइस, अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखना और जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया guys, please subscribe my channel for latest share market video. अब मेरे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहाँ पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, हम बात करेंगे, एक शेयर की बात नहीं करेंगे गाइज, इसमें दो शेयर की बात करेंगे जो कि आपस में रिलेटेड है, आपस में उसका कोरिलेशन है गाइज। वो रिलेशन क्या है वो भी मैं बताऊँगा। काफ़ी बड़ी न्यूज़ है जो कि दोनों से ही रिलेटेड है और वो एक ही न्यूज़ है। तो गाइज, हम फर्स्ट जो शेयर की बात करेंगे वो स्नोमैन लॉजिस्टिक्स लिमिटेड एंड जो सेकंड शेयर है वो है SpiceJet. तो गाइज दोनों की बात कर लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्नोमैन लॉजिस्टिक की बात कर लेते हैं, जो कि एट प्रेजेंट आपको पैंसठ रुपये के आसपास फ्लक्चुएशन अभी एट प्रेजेंट मिलती है, जो कि सत्तर रुपये आज बावन वीक हाई को उसने टच किया था। सो गाइज हम स्नोमैन की बात करते हैं, ये क्यों हुआ था? कल भी एक मैंने वीडियो अपलोड की थी कि गाइज ये काफ़ी ऊपर जाएगा और काफ़ी अच्छी कंडीशन है एट प्रेजेंट, क्योंकि इसकी एक न्यूज़ आई है जो कि कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड न्यूज़ है, जिसकी वजह से आज बावन वीक हाई को टच किया इसने, उसको क्रॉस कर चुका है, सत्तर रुपये आज गया था। सो गाइज इसके मैक्सिमम की बात कर लेते हैं गाइज। तो मैक्सिमम की बात करें तो गाइज किसी भी टाइम पर ये सौ रुपये से भी ऊपर का शेयर हुआ करता था 2015 में, और एट प्रेजेंट आपको सिर्फ और सिर्फ एक पैंसठ रुपये के आसपास इसका फ्लक्चुएशन आपको मिल रहा है। सो गाइज हम दूसरे शेयर की बात करते हैं SpiceJet लिमिटेड, जो कि एट प्रेजेंट आपको एक सौ पाँच रुपये के आसपास इसका फ्लक्चुएशन मिल रहा है गाइज, और ये छः परसेंट से भी ऊपर आज गया था और एक सौ आठ रुपये इसने आज टच किया था। तो ऑलमोस्ट ये बावन वीक हाई के अप्रोक्सीमेट ये अभी गया हुआ है। सो गाइस ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, जो जो इसका बावन वीक हाई है वो एक सौ उन्नीस रुपये है और इसका बावन वीक लो है वो तीस रुपये है। सो गाइस काफ़ी अच्छी ग्रोथ की है SpiceJet ने। इवन आफ्टर जो एयरलाइंस कंपनियां हैं वो काफ़ी हद तक नीचे गई हुई हैं, जस्ट बिकॉज ऑफ लॉकडाउन की कंडीशन है, जो पैंडामिक वाली कंडीशन है, तो उसकी वजह से जो एयरलाइंस है वो अभी तक प्रॉपरली स्टार्ट नहीं हुआ था। उसमें एयरलाइंस को काफ़ी सारा नुकसान हुआ था जस्ट बिकॉज ऑफ पैंडामिक, क्योंकि सबसे लास्ट में एयरलाइंस खुला था। सो गाइज अगर इसके इसके बाद हम इसके मैक्सिमम की बात कर लेते हैं गाइज, तो मैक्सिमम की बात करें तो गाइज किसी टाइम पर ये जब इसकी लिस्टिंग हुई थी तब एक सौ बत्तीस रुपये के आसपास की इसकी लिस्टिंग हुई थी और ये 2019 में, और अभी सिर्फ आपको एक सौ पाँच रुपये के आसपास मिल रहा है। इट मीन्स कि ये अपना जो जो मैक्सिमम है उसको टच करने के मूड में अभी एट प्रेजेंट लग रहा है। सो गाइस इसकी इसके हम इसके रिजल्ट की बात कर लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल फाइनेंस जो SpiceJet है, तो SpiceJet के रिजल्ट की बात करें तो गाइस इसका रिजल्ट अभी इतना अच्छा नहीं था, जस्ट बिकॉज ऑफ ये रिजल्ट मैं बताऊं तो इसको। तो गाइज हम SpiceJet के रिजल्ट की बात कर लेते हैं, जो कि रिजल्ट कुछ हद तक नैरो हुआ था। और ये देखिए जो वहाँ पर जो एनएसई की जो साइट है वहाँ पर मेंशन नहीं है result. So SpiceJet Q two result loss narrow to rupees one one three crore. So guys इसका रिजल्ट काफ़ी हद तक मतलब जो पहले काफ़ी नुकसान था उसको थोड़ा सा उसने रिकवर किया है। सो गाइज ये रिजल्ट है जो कि नवंबर, मिड ऑफ नवंबर ये रिजल्ट आया था। SpiceJet Q two loss narrow to rupees one one two point six crore on strong performance by cargo business. So guys ये ये न्यूज़ भी काफ़ी बेटर थी, बट अगर इसके इसके पैरेलली हम अगर स्नोमैन की बात करें तो स्नोमैन का रिजल्ट काफ़ी बेटर रहा था गाइज। सो गाइज स्नोमैन की बात कर लेते हैं, जो इसका फर्स्ट क्वार्टर है वो टोटली प्रॉफिट में था, बट सेकंड क्वार्टर में ऑब्वियसली कंपनी ने नुकसान काफ़ी उठाया था। बट एट प्रेजेंट जो कंडीशन है, जो न्यूज़ है, काफ़ी बड़ी न्यूज़ है जिसकी वजह से कंपनी अच्छी ग्रोथ पे है। सो गाइज न्यूज़ की बात कर लेते हैं, जो सीधा न्यूज़ पर आते हैं। सो गाइज न्यूज़ ये है कि कल भी मैंने आपको बताया था कि logistic shares extend rally, Snowman Logistics gains 96% in 5 weeks. So guys 96%, you can assume that कि 96% इन 5 वीक्स की मतलब कितना uh, जो शेयर होल्डर थे इसके, उन्होंने कितना प्रॉफिट लिया होगा। अगर किसी के पास सपोज करो कि हज़ार शेयर हैं तो ऑब्वियसली देखो आप खुद सोच के देख सकते हैं कि इतना कितना अमाउंट उसने गेन किया होगा इस स्नोमैन लॉजिस्टिक में। सो गाइज ये न्यूज़ हर जगह है जिसकी वजह से ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, जिसकी वजह से SpiceJet and Snowman logistic काफ़ी ऊपर है। Snowman logistic share hit fresh बावन week high on MoU with SpiceJet for vaccine distribution. Vaccine distribution के लिए मेमोरेंडम ऑफ अंडर अंडरस्टैंडिंग इसमें uh, हुई है, जिसकी वजह से दोनों ने बावन, दोनों का नहीं बोलूँगा, ऑब्वियसली दोनों का भी बोल सकते क्योंकि SpiceJet ऑलरेडी ये बावन वीक के आसपास इस ये ऑलरेडी गया हुआ है। तो स्नोमैन ने आज ऑलरेडी सत्तर रुपये आज टच किया है, जो कि इसका बावन वीक हाई है, अपने बावन वीक हाई को ऑलरेडी क्रॉस कर चुका है। सो गाइस SpiceJet की कंडीशन भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ये देखिए SpiceJet Snowman logistic jumps on pact for transporting COVID nineteen vaccine. So हर जगह ये न्यूज़ है और काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, ये छोटी न्यूज़ नहीं है जिस की आ, ये की छोटी सी न्यूज़ है, ठीक है। तो एक बार ऊपर शेयर चला गया, देन अपने जो इसके इंटरनल शेयर होल्डर थे उन्हें अपने पैसे निकाल लिए, तो ऐसी न्यूज़ नहीं है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग न्यूज़ है ये, जो कि ऑब्वियसली हर किसी को ऐसी न्यूज़ चाहिए होगी एट प्रेजेंट जो पैंडामिक सिचुएशन है उसमें। सो गाइज काफ़ी अच्छी पोजीशन है दोनों की और इसको दोनों इनको ट्राई कर सकते हैं और एक अच्छा खासा प्रॉफिट इनमें ले सकते हैं। So thanks lot for watching this video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.